दोस्तों, आज मैं ये वीडियो इस कारण से बना रहा हूँ क्योंकि मैं जो मेरा आज एक्सपीरियंस है उसके बेस पे मैं कुछ एक वीडियो बना के आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। देखिए, हमारे यहाँ जो भारत में जो लावारिस पशु लोग होते हैं तो उन लोगों की बहुत ही बुरी हालत हो जाती है। अगर जैसे समझ लीजिए उनका एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है या फिर समझ लीजिए कि उन लोग को जहरीला खाना वगैरह खा लेते हैं या और भी कुछ परेशानी हो सकती है, तो ऐसे कंडीशन में ये होता है फ्रेंड्स कि बहुत उनकी बुरी हालत हो जाती है। और ये लगभग पूरे भारत में ऐसा ही है और बहुत ही कम लोग हैं जो इन लावारिस पशुओं की हेल्प करते हैं या मदद करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मेरे साथ कुछ हुआ है तो इस कारण से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और जो भी मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से आ, मैंने सीखा है मैं इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा। अगर आपको लगता है कि मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ या मेरी इन्फॉर्मेशन गलत है तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना जो ओपिनियन है वो ज़रूर लिखिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि हुआ क्या था। तो ये आप वीडियो देखिए, मैंने इसको थोड़ा सा, ये डिस्टर्बिंग वीडियो है पर मैंने यहाँ पर ये ब्लर कर दिया है, जो मतलब थोड़ा मतलब ना दिखे इस कारण से, तो आपको थोड़ा पता चल जाएगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा था मेरे घर के सामने आज। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सक रहे हैं, ये जो गाय है इसने कुछ जहरीला खाना खा ली थी और इसकी हालत अत्यधिक ख़राब हो गई थी। बोलने का मतलब है कि ये बिल्कुल मरे की हालत में चली जा रही थी। तो फ्रेंड्स, अब ये जो मैं देख रहा था ये फ़र्स्ट टाइम देख रहा था, मुझे भी नहीं मालूम था क्या करना चाहिए इस केस में। तो सबसे पहले तो मेन ये है कि जब इस टाइप की कोई कंडीशन आती है तो आप एक चीज़ नोटिस कीजिएगा कि बहुत सारे लोग देखते हैं पर कोई कुछ करता नहीं है। तो अपन को देखने वाला नहीं बनना है, अपन को कुछ करने वाला बनना है। अगर आपको लगता है कि आपको मदद करनी चाहिए तो आप ज़रूर कीजिए मदद, मैं यही बोलूँगा। तो फ्रेंड्स, मैंने सबसे पहले तो अपनी गाड़ी निकाली और सीधे जो मेरे ज़िला छिंदवाड़ा का जो Jila Pashu Chikitsalaya है वहाँ पर गया। और वहाँ पर जाने के बाद मैंने थोड़ा पता वता लगाया कि उनसे बात बात की कि इस टाइप की कंडीशन है कि एक जो गाय है वो बहुत ही बुरी हालत है और ठीक घर के सामने मतलब उसकी हालत ख़राब है, मतलब एकदम मरे की हालत है। तो उस केस में उन लोगों ने मुझे जो वहाँ के डॉक्टर थे उनका नंबर दे दिया। तो इनमें से ये देखिए बहुत सारे Jila Pashu Chikitsalaya जो है आपके यहाँ भी जो होगा वहाँ पर भी ऐसा कुछ बोर्ड होगा, या फिर फ्रेंड्स वहाँ पर जो भी मतलब बैठा होगा जो इन्फॉर्मेशन देता है उससे आप पूछ लीजिए, आपको किसी न किसी एक अच्छे डॉक्टर का नंबर मिल जाएगा। तो देखिए, मैंने इनमें से एक पर्टिकुलर किसी डॉक्टर को फ़ोन लगाया और उन्होंने किसी दूसरे डॉक्टर को वाया मोटरसाइकिल भेजा ताकि उस गाय को इंजेक्शन लगाई जा सके। तो फ्रेंड्स, उस गाय को इंजेक्शन लगाने के बाद उसकी हालत में थोड़ा सुधार तो ज़रूर आया, पर फ्रेंड्स उसकी बिल्कुल भी ये हालत नहीं थी कि वो उसको अस्पताल ले जाया जाए कि ताकि अंदर देखा जा सके कि उसने क्या खा लिया है या फिर क्या प्रॉब्लम है उसको, या फिर उसको जो उसका मालिक है, जो इन लोग आजकल के जो ये जो गाय पालने वाले रहते हैं, ये लावारिस छोड़ देते हैं ऐसे, और फिर ये गाय या आ, और भी पशु पक्षी लोग जो हैं इस टाइप के, तो उन लोग उटपटांग सामान खाते हैं, जहरीला सामान, बासी सामान या फिर पन्नी वगैरह या फिर और भी पता नहीं क्या खा लेते भगवान जाने। तो उसके बाद आ, उन लोग को कौन ढूँढने जाएगा, आप खुद देखिए, उनका घर कहाँ है किसी को नहीं समझ पड़ता। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि आ, उसके बाद मैं nagar nigam गया अपने छिंदवाड़ा ज़िले के, या फिर आप क्या हो सकता है nagar palika हो, तो nagar palika में जाके मैंने बात की तो वहाँ पर इनके पास ट्रैक्टर रहते हैं या फिर मशीन रहती है जिसमें इस टाइप के जो लावारिस लावारिस पशु हैं उनको उठा के या तो अस्पताल ले जाया जाता है या फिर जो आपके ज़िले में कोई कांजी हाउस होगा। कांजी हाउस का मतलब ये होता है फ्रेंड, जहाँ पर लावारिस पशु जो रहते हैं उनको रखा जाता है। और कई बार ऐसा होता है कि उन लावारिस पशु की तबीयत ख़राब होती है तो यही जिला पशु चिकित्सालय से डॉक्टर लोग जाते हैं कांजी हाउस में और वहाँ पर जाके उनकी हेल्प वगैरह करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के एंड में मैं आपको दिखाऊंगा कि उसको पूरा nagar palika में मैंने जब जाके बात की nagar nigam में, तो उन लोगों ने एक पूरा का पूरा ट्रैक्टर भेजा और ट्रैक्टर में उस गाय को उठा के अस्पताल ले जाया गया। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि अगर आप आ, इस टाइप का कोई भी आसपास ऐसा देखते हैं कि कोई पशु है जिसकी बहुत ही बुरी हालत है, भले वो कुत्ता हो, बिल्ली हो या फिर गाय हो या फिर कोई और जानवर हो, तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अपन को देखने वाला नहीं बनना है, अपन को काम करने वाला बनना है, मदद करने वाला बनना है। क्योंकि देखिए, आप बहुत लोग देखेंगे और आप ये सोच लेंगे कोई दूसरा करेगा, तो मैं बता दे रहा हूँ कोई नहीं करता। ये बहुत बेकार आदत है अपने भारत में, कोई नहीं करेगा। जो आपको मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ आप उसको फॉलो कीजिए, हो सकता है कुछ उपाय निकल आए, सॉल्यूशन निकल आए। तो देखिए, सबसे पहले इस टाइप का अगर कोई जानवर मिलता है तो सबसे पहले आप जिला पशु चिकित्सालय में फ़ोन लगाइए, या फिर अगर आस आसपास हो या आप जा सकते हैं तो आप जाइए वहाँ पर और वहाँ पर डॉक्टरों से बात कीजिए। हो सकता है उस पशु की मरहम पट्टी करने या इंजेक्शन लगाने या उसकी मदद करने कोई एक डॉक्टर खुद आ जाएगा, या आप उसको बिठा के ले आइएगा अपनी गाड़ी में।
दूसरी चीज़ ये है फ्रेंड्स कि अगर पशु को kanji house में ट्रांसफ़र करने की नौबत आती है या फिर फ्रेंड्स आ, उसको अस्पताल में ट्रांसफ़र करने की नौबत आती है या फिर फ्रेंड्स उसको उसके मालिक के घर तक के आ, छोड़ने की नौबत आती है तो उस केस में फ्रेंड्स Jila Pashu Chikitsalaya जैसा मेरे को जितना पता चला है उनके पास ऐसी कोई गाड़ी नहीं रहती तो उस केस में आपको nagar nigam या nagar palika में फ़ोन करना पड़ेगा या फिर खुद अगर आप जा सके तो बहुत ही अच्छी बात है। और वहाँ पर जाके जैसे ही आप बोलेंगे तो हो सकता है उन लोग कुछ ही देर के अंदर जो ट्रैक्टर है या जो भी ट्रॉली है या जो भी गाड़ी है उन लोग भेज सकते हैं, वो भेज देंगे। तो फ्रेंड्स मैं आपको यही बोलूँगा कि आ, मदद अपन को करना है और कोशिश कीजिए कि कोई भी ऐसा लावारिस पशु आपको कहीं पर भी मिले तो आप उसकी ज़रूर मदद कीजिए, मैं आपसे विनती करता हूँ। और फ्रेंड्स मैंने और भी जानकारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दी हुई है तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर पढ़िए। और साथ साथ में अगर आपको ऐसा कुछ भी लगता है कि आप कुछ ऐड करना चाहते हैं या फिर फ्रेंड्स आप कुछ सुझाव देना चाहते हैं या आपको लगता है कि मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपको जो दे रहा हूँ वो गलत है या कुछ भी है तो आप इस वीडियो का कमेंट सेक्शन ज़रूर यूज़ कीजिए। Thanks for watching.
थोड़ा नेट पे डाल देंगे ना, थोड़ा लोगों में जागरूकता हो जाएगी। क्योंकि ऐसे तो लावारिस पशु बहुत ही मर रहे हैं, फिर आप ही लोगों के ऊपर आता है। नहीं, आजकल हमने उसमें वो क्या करती है, जिसका जानवर जिसके मतलब कुछ भी हो, गाय बैल वगैरह, उसकी जिसका बैल उसी पर आएगा उस पर जुर्माना करते हैं पहले, फिर उसके बाद उसको उठाते हैं, गड्ढा करके। क्या इसमें यार हमारे निगम पे भी बहुत पैसा खर्च होता है ना, वो तो मशीन आएगी, लड़के आएँगे, फिर ट्रॉली है, फिर इसको ले जाना पड़ता है दस किलोमीटर दूर। अरे बाबा। वहाँ पे फिर गड्ढे करके। पकड़ा वकड़ा वाला सिस्टम नहीं है। उस पर तो कार्रवाई हो जाती है।